MaatriSadhak kali प्रिया की तरफ से आप सबको नमन। ओम काली। तो आज मैं आ गई हूँ और एक नए वीडियो के साथ। मैंने एक सीरीज स्टार्ट किया था तंत्र के गूढ़ ज्ञान के ऊपर, तंत्र के इतिहास के ऊपर। मैंने उस सीरीज़ में पांच वीडियोस ऑलरेडी अपलोड कर दिए हैं। अगर आपने वो पांच वीडियोस नहीं देखे हैं तो मैंने एक प्लेलिस्ट क्रिएट करके रखा है तंत्र बोल के, उसमें आप जाके देख सकते हैं। तो ये जो वीडियो है उसी सीरीज़ का छठा वीडियो है। वीडियो शुरू करूं उससे पहले आप सबसे निवेदन है, अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगे, ज्ञानवर्धक लगे, उपयोगी लगे तो आप लाइक, कमेंट, शेयर, सब्सक्राइब कर सकते हैं। देवी की सब पे असीम कृपा रहे। ओम काली। तो चलिए शुरू करते हैं। तंत्र विद्या के मुख्यतः दो रूप हैं, एक सात्विक, दूसरा तामसिक। सात्विक रूप में देवी देवताओं की उपासना और लोगों के कष्ट निवारण, समाज कल्याण के लिए किए गए तांत्रिक अनुष्ठान शामिल है। तो तामसिक तंत्र में शमशान साधना, अघोरी रूप आदि भयंकर अभिचारिक क्रियाएं शामिल है। इन दो रूपों के आप जो भी नाम दे दे सकते हैं। दोनों रूपों के तांत्रिक सदा होते आए हैं, अभी भी हैं और होते रहेंगे। अब यह साधक पर निर्भर है कि वह किस प्रकार की, कौन सी, किस रूप की साधना करना चाहता है। वैसे अगर मुझसे पूछा जाए तो मैं किसी का पक्ष नहीं लेती हूँ, न मैं सात्विक का पक्ष लेती हूँ, ना ही तामसिक का पक्ष लेती हूँ। ये उसका इनहेरेंट नेचर है, साधक का इनहेरेंट नेचर है जो उसको साधना में लाएगा। तो जो तामसिक साधनाएं होती हैं वो मुख्यतः उग्र साधनाएं होती हैं। इनमें जरा से भी असावधानी अथवा भूल हुई तो पागल बना देती है या फिर बहुत करुण मृत्यु का कारण बन जाती है। साथ ही ऐसे बहुत तामसिक साधनाएं हैं जिसमें बहुत घिनौना जीवन भी जीना पड़ता है, जैसे कि कर्ण पिशाचनी साधना हो गई। तो इस तरह की जो लोअर वाइब्रेशनल साधना है उसमें आपको गंदगी में रहना पड़ता है, उसमें सिमन का यूज़ होता है, मूत्र में रहना पड़ता है। तो तामसिक साधनाएं कुछ हद तक घिनौनी भी होती है। एक एग्जाम्पल सुनिए। बिहार के दूल्हा बाबा जिस किसी के घर में प्रवेश करते थे, विष्ठा की गंध उसके नथुनों में भर जाती थी और जो बिना घबराए इस गंध को सह लेता था उसका घर धन्य धान्य से भर जाता था। भिखारी रहने पर भी कुछ ही समय में लखपति हो जाता था। दूल्हा बाबा बहुत घिनौना रहते थे। इसे देखा, गोबर के भीतर भी हीरा छुपा हो सकता है। तो सिर्फ बाहरी आवरण से तामसिक जो तंत्र क्रियाएं हैं उसको आप धित्कारे ना, खारिज ना करें। जिस प्रकार व्यायाम, योगासन आदि से मनुष्य का शरीर स्वस्थ रहता है, अच्छे विचार, अच्छे कार्य करने से शांति से सुखकर जीवन व्यतीत करता है।
अपने परिश्रम के बल पर संपन्न बनता है। उसी प्रकार तंत्र साधना भी एक साधन, माध्यम, विद्या है और अधिक से अधिक लोग मन की इस रहस्यमयी शक्ति का, अंतर मन के चमत्कारों का लाभ उठाकर सुखी जीवन व्यतीत कैसे करें, यही मैं तंत्र का उद्देश्य मानती हूँ। मैंने पहले के वीडियोस में बताए हैं कि साधना हर किसी के लिए नहीं है। साधना मार्ग में आते हैं तो बहुत सोच विचार करके आएँ। और एक बात जो मैं ज़रूर बोलना चाहूँगी कि बिना त्याग के साधना नहीं होता है। अब वो त्याग किस किस रूप में आपको करना पड़ सकता है वो आपके कर्म पर निर्भर करता है। वैसे मैं गृहस्थ के लिए सात्विक साधना ही उचित मानती हूँ, क्योंकि सभ्यतापूर्वक समाज में रहकर साधक समाज के नियमों का पालन करते हुए तंत्र साधना कर स्वयं अपना और दूसरों का कल्याण कर सकता है। तंत्र का उद्देश्य भी तो यही है। मैंने स्वयं देखा है कि अनेक जो तांत्रिक है अपने साधना के जो स्थल को विचित्र वस्तुओं से सजा कर रखते हैं। तंत्र चमत्कार प्रदर्शन या धनोपार्जन के लिए नहीं है। खेद है कि अधिकांश तांत्रिकों और एक दो सिद्धि करने वालों ने इसका रूप विकृत कर रखा है। तंत्र साधना में ध्यान पहली आवश्यकता है। जब तक ध्यान की शक्ति न होगी तब तक आप किसी भी प्रकार की साधना नहीं कर सकते हैं। मेरे, मैंने पहले कुछ ध्यान पे वीडियोस अपलोड किए थे तो उसमें मुझे बहुत लोगों ने पूछा था कि ध्यान कैसे लगाएं, ध्यान करने की विधि क्या है, तो उस पर मैं कभी वीडियो बनाऊंगी। लेकिन वही लोग जब दूसरे वीडियोस में कमेंट करते हैं कि मुझे ये साधना दे दे दीजिए, मुझे अपना शिष्य बना लीजिए, तो उन सब का जवाब इसी वीडियो में है कि अगर आपको ध्यान लगाना नहीं आता तो आप काहे का साधक बन पाएंगे। ध्यान लगाना यानी कि तंत्र साधना का ए बी सी डी सीखना। अगर आपको ए बी सी डी नहीं पता तो आपको क्यों कोई उग्र मंत्र लेना है, क्यों आपको सिद्धि लेनी है, आप तो उसके लिए केपेबल ही नहीं है। खैर आगे बात करते हैं। जिस प्रकार लेंस पर सूर्य की शक्तियां जब एक बिंदु के रूप में एकाकार हो जाती हैं तो उसके द्वारा बीड़ी, सिगरेट, कपड़ा, कागज आदि पदार्थों में अग्नि उत्पन्न हो जाती है। उसी प्रकार मन को एकाग्र अर्थात ध्यान के कारण शरीर की संपूर्ण ऊर्जा एक बिंदु में सिमट जाती है और जब यह लक्ष्य पर गिरती है तो लक्ष्य पूरा होता है। अर्जुन अपने इसी ध्यान और एकाग्रता के कारण लक्ष्य भेद कर द्रौपदी को प्राप्त कर सका था। ऐसा ही ध्यान तंत्र में भी प्रत्येक साधक और सिद्धि के लिए अति आवश्यक है। जब तक ध्यान केंद्रित करने का अभ्यास न हो जाए तंत्र साधना में कदम नहीं रखा जा सकता है। तो आज का वीडियो यहीं समाप्त करते हैं। आशा करती हूँ आपको अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगे तो आप लाइक, कमेंट, शेयर, सब्सक्राइब कर सकते हैं। देवी की सब पे असीम कृपा रहे। ओम काली।